स्टूडेंट्स, ये है आपका साइंस का पेपर नाइन्थ क्लास का, एक ज़िले में हुआ है और वहाँ से प्रश्न पत्र भेजा गया है। यहाँ पर जो क्वेश्चंस आए हैं एमसीक्यू टाइप में हैं। पहले तो सबसे पहला क्वेश्चन देखें, कोशिका का पावर हाउस कहलाता है। तो सभी को पता है कोशिका का जो पावर हाउस कहलाता है, power house of the cell हमारा माइटोकॉन्ड्रिया जो है कहलाता है। तो बी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पौधों में जल का संवहन किया जाता है, किसके द्वारा किया जाता है? जाइलम के द्वारा किया जाता है। तो सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। यदि आप भी अपना पीडीएफ भेजना चाहें तो हमारे व्हाट्सएप नंबर eight four six nine zero double two five six eight ये नंबर है, इस पे चाहें तो आप अपने क्वेश्चन पेपर आप किसी भी ज़िले से बिलोंग करते हो आप भेज सकते हैं, जिसके आंसर्स हम बता देंगे आपको। तो आंसर के लिए अगर आप चाहते हैं अपना पीडीएफ भेजना तो यहाँ पे भेज सकते हैं, जैसे इस बच्चे ने भेजा है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, कैंसर के उपचार में कौन सा समस्थानिक काम आता है, कौन सा आइसोटोप काम आता है? तो कोबाल्ट सिक्सटी जो है काम आता है। यहाँ पे कोबाल्ट है, अभी आप आगे जाके पढ़ेंगे कोबाल्ट सिक्सटी काम आता है, ठीक है। तो ये सारे क्वेश्चंस मैंने अभी इससे पहले एक साइंस का पेपर दिया करवाया था आपको, और उसमें सारे क्वेश्चंस ऐसे ही आए हुए हैं, बिल्कुल ऐसे के ऐसे सेम टू सेम क्वेश्चन आए हैं, कुछ भी चेंज नहीं किया गया, ऑप्शंस ऐसे ही हैं, क्वेश्चन भी बिल्कुल ऐसा ही है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है आपका, शक्ति का मात्रक जो है वो क्या होता है? तो शक्ति जो है आप जो बोलते हैं, जिसको पावर बोलते हैं, इसका मात्रक क्या होता है? वॉट होता है। तो वॉट जो है डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, कौन सी गैस ग्रीन हाउस गैस है? तो ग्रीन हाउस गैस जो है कार्बन डाइऑक्साइड है, ठीक है। तो यहाँ पर जो है आपका स ऑप्शन यानी कि सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पृथ्वी की सतह पर किसी व्यक्ति का भार जो है तीस न्यूटन है, तो चंद्रमा की सतह पर कितना भार होगा? ये भी क्वेश्चन मैंने इससे पहले वाले पेपर में करवाया था, उसमें तीस जगह साठ था, यानी कि तीस न्यूटन की जगह साठ न्यूटन पूछा गया था। और मैंने बताया था कि जब भी आप चंद्रमा पे भार की बात करेंगे तो एक बटे छः गुना हो जाता है पृथ्वी के भार के। तो पृथ्वी पर जो है देखें आप, पृथ्वी का भार कितना है तीस न्यूटन, तो तीस जो है न्यूटन, इसका एक बटे छः गुना निकालेंगे तो छः से कट जाएगा ये पाँच बार में, तो यहाँ पे पाँच न्यूटन जो है इसका आंसर हो जाएगा। तो फर्स्ट ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाता है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है उसकी बात करते हैं, खरीफ की फसल है, खरीफ की फसल ज्वार भी है, बाजरा भी है और मूंगफली भी है, यानी कि ये सभी है, ऑप्शन सारे सही हैं। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, ध्वनि की चाल किस माध्यम में सर्वाधिक होती है? तो ध्वनि की चाल पूछी गई है, तो ध्वनि की चाल जो है ठोस में सबसे ज़्यादा होती है, तो यहाँ पे सॉलिड ऑप्शन सही हो जाएगा आपका। अगर यहीं पे प्रकाश की चाल बोलता तो हमारा ए ऑप्शन करेक्ट होता, लेकिन प्रकाश के बारे में पूछा नहीं गया तो हमारा ऑप्शन जो है बी सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, निम्न में से स्तनपायी जीव नहीं है तो वो कौन सा है? स्तनपायी जीव जो है वेल नहीं है, तो डी ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोबाल्ट का प्रतीक चिन्ह जो है, ये भी क्वेश्चन मैंने यहाँ करवाया था, इससे पहले वाला साइंस का पेपर डाला था, उसमें बताया था कोबाल्ट का प्रतीक चिन्ह जो है सीओ होता है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है उसकी बात करते हैं।
अवोगाद्रो संख्या का मान जो है वो कितना होता है, तो वो होता है आपका six point zero two three into ten to the power twenty three, ठीक है। मैंने बताया था, उसमें याद रखने का तरीका ही बताया था कि छः पॉइंट तेईस लिखोगे तो तेईस ही दस की घात जो है आप चढ़ा दोगे, तो यही आंसर हो जाएगा। सबसे सिंपल जो है इसका फंडा होता है। अवोगाद्रो नंबर को बोलते हैं एन से नंबर और ए से अवोगाद्रो नंबर, और इसको हम लिखते हैं six point two zero two three into ten to the power twenty three, यानी दस की घात तेईस। इसके बाद देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपसे पूछा गया है उसकी बात कर लेते हैं। और जो क्वेश्चन हैं बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चन हैं, अच्छे क्वेश्चन हैं, सारे के सारे जो करवाए हुए हैं वही क्वेश्चन पूछा जा रहा है। बल का मात्रक जो है, फोर्स का मात्रक क्या होता है, न्यूटन होता है। तो यहाँ पर हमारा न्यूटन जो है इसका आंसर हो जाएगा। और इसके बाद जो है आपका नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है, किसी विलय निकाय की कुल जो है खाली स्थान संरक्षित रहती है, तो विगल निकाय की, विगल निकाय की, विगल निकाय जो आइसोलेटेड सिस्टम होता है टोटल जो है कंजर्व क्या रहता है, मोमेंटम कंजर्व रहता है। मोमेंटम जो है वो कंजर्व रहता है। मोमेंटम को हम हिंदी में क्या बोलते हैं, तो हम इसको संवेग बोलते हैं। संवेग जो है संरक्षित रहता है, तो संवेग जो है इसका आंसर हो जाएगा। इसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है इसमें आपसे क्या पूछा गया देखिए, ओजोन परत सूर्य की खाली स्थान विकिरणों से हमारी रक्षा करता है, तो कैसी विकिरणों से, हानिकारक विकिरणों से हमारी रक्षा करता है। यहाँ पे हानिकारक जो है इसका आंसर आ जाएगा, यानी कि हार्मफुल, अगर हम इसको लिखे हार्मफुल। इसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है इसमें पूछा गया, द्विपद नाम पद्धति में पहला नाम जो है खालिस्तान और दूसरा नाम स्पीसीज का आता है। स्पीसीज मतलब क्या होते हैं आपको अच्छी तरह से पता है और इसका आपको आंसर भी पता होना चाहिए कि द्विपद पद्धति जब हमारी होती है तो इसमें पहला नाम किसका आएगा, तो सिंपल सा फंडा है, अगर आपने ढंग से पढ़ा है तो सबसे पहले जो है वर्ग का या वंश का नाम आता है। तो पहला नाम जो है वर्ग का आएगा, या तो वर्ग लिख दीजिए या फिर आप वंश लिख दीजिए, दोनों ही सही हो जाएंगे, ठीक है। उसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है इसमें अति लघुत्तरात्मक प्रश्न पूछे गए हैं। सबसे पहला क्वेश्चन जो है यहाँ पे पूछा गया है, 323 केल्विन को सेल्सियस इकाई में बदलना है, तो 323 केल्विन को जब सेल्सियस इकाई में बदलोगे तो 323 सबसे पहले लिखोगे आप, और इसमें से आपको माइनस करना है 273, ठीक है। तो 273 जैसे ही आप माइनस करोगे जो आंसर आएगा वही आपका सेंटीग्रेड में कन्वर्ट हो जाएगा, और ये आ जाएगा आपके पास में 48 डिग्री सेंटीग्रेड के आसपास में। आप कोशिश करना, यहाँ पे ये 3 से 3 गया 0, और बाकी आपका बचा क्या यहाँ पर 123, 123 में से 27 घटाओगे, 323 है, 323 में से 73, तो आप माइनस करके देख लो, 323 लिख लेते हैं, ठीक है, और आपका फिर 273 इसमें से घटा देना है, घटाते हैं तो ये शून्य हो जा रहा है, और यहाँ पर जो है ये आपका 12 में से 7 जाएगा, तो 12 में से 7 जाएगा तो कितना हो जाएगा, क्योंकि यहाँ 12 बनने वाला है, तो 12 में से 7 जाएगा तो 12 और 7 84, ये आपका आ जाएगा 4।
सात चार ग्यारह, बारह, पाँच आ जाएगा, पाँच और यहाँ पे एक, यानी 150 डिग्री आ रहा है। यहाँ पे क्यों है मिस्टेक, एक बार चेक कर लेते हैं, क्रॉस चेक करने में क्या हर्ज है। तो 323 में से 273 घटाना है, 300, अच्छा यहाँ पे आपका ज़ीरो हो जा रहा है, ठीक है, ज़ीरो हो जाएगा क्योंकि यहाँ पे आपने हासिल ले लिया है तो यहाँ पे ज़ीरो आ जाएगा ना आपका। तो 50 डिग्री आ रहा है, तो आप <clears throat> कह सकते हैं कि <clears throat> डायरेक्टली अगर हम इसको पॉइंटों में लेते हैं तो हमारे पास तो देखो बिना पॉइंट के लोगे तो 48 डिग्री आएगा, ये भी सही है। लेकिन अगर आप इसको 323 अगर एक्चुअल आंसर चाहते हैं तो 323, 323 में से आपको घटा देना है तिहत्तर पॉइंट पंद्रह, दो सौ तिहत्तर पॉइंट पंद्रह, तो दो सौ तिहत्तर पॉइंट पंद्रह घटा दीजिए। जब इसको घटाओगे तो आपके पास अड़तालीस, उनचास पॉइंट पिचासी आ जाएगा, लगभग पचास के आसपास आ जाएगा, जो कि हमारा ये आंसर आ रहा है। तो दोनों ही आंसर सही है, आपके ऊपर डिपेंड है कि आप कौन सा वैल्यू लेते हैं। अगला जो प्रश्न है, ऊर्जा, ऊर्जा का मात्रक क्या होता है, यूनिट ऑफ एनर्जी क्या होती है, तो इसका मात्रक होता है जूल। तो हमारा जूल जो इसका आंसर हो जाएगा, हिंदी में हम इसको जूल लिख सकते हैं इस तरह से। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, और आप शॉर्ट फॉर्म में लिखना है तो केवल जे भी आपका चल जाता है काम। दो वायरस जनित रोगों के नाम लिखने हैं, वायरस से जो भी रोग होते हैं उसका नाम बता देना है, तो एक आपका टाइफाइड हो जाएगा, ठीक है, टाइफाइड जो है ये आपका एक वायरस जनित रोग है। उसके अलावा मलेरिया भी वायरस जनित रोग है, तो मलेरिया भी आप लिख सकते हैं चाहें तो। इसके अलावा और भी आप लिखना चाहें तो रेबीज जो है ये भी वायरस जनित रोग है, कुत्ते के वायरस से होता है। नेक्स्ट जो है आपका लूज मोशन, जिसको हम दस्त भी बोलते हैं हिंदी में, तो दस्त भी आप लिख सकते हैं। नेक्स्ट है संवेग संरक्षण का नियम क्या कहता है, तो संवेग संरक्षण नियम कहता है कि कोई भी जब संवेग को हटाएँ या योग करें तो टकराने के बाद जो है उन पर जो कार्य कर रहा बल वो हमेशा संतुलित रहता है, यानी कि अनचेंज रहता है। ये इसका संवेग संरक्षण का नियम है, संवेग नहीं बदलेगा। तत्व किसे कहते हैं, तो तत्व क्या होता है, तो रासायनिक उन, रसा, उन रासायनिक पदार्थों को तत्व कहा जाता है जो एक ही तरह के परमाणु से बने होते हैं। एक ही तरह के परमाणु से बने यौगिकों को एक ही तरह के परमाणुओं से बने यौगिक तत्व कहलाते हैं। बहुत सिंपल सा डेफिनेशन है। नेक्स्ट जो है जल स्तर उभयचर वर्ग के जंतुओं के दो उदाहरण दे देने हैं। इसमें आपका मेंढक आ जाएगा, एक तो आपका मेंढक हो जाता है, दूसरा आप लिखना चाहें तो इसमें टोड भी हो जाएगा, टोड आप लिख दीजिए, टोड भी आ जाएगा इसमें। उसका अलावा तीसरा लिखना चाहें तो सेलमेंडर भी लिख सकते हैं, सेलमेंडर, ठीक है। तो ये आपके आंसर्स हो गए। नेक्स्ट जो है कार्बन डाइऑक्साइड का मोलर द्रव्यमान आपको बताना है, तो आप सिंपली सिंपली क्या लिखेंगे, सी ओ टू आपका जो है कार्बन डाइऑक्साइड क्या होता है, सी ओ टू होता है। और कार्बन का जो आपका मोलर द्रव्यमान अगर हम निकालते हैं तो कार्बन कितने यहाँ पर? सी ओ टू है। तो कार्बन में कितना हो जाते हैं? कार्बन में बारह हो जाते हैं। तो हम कार्बन का लिख लेते हैं बारह, ठीक है, क्योंकि कार्बन आपका एक ही है। और ऑक्सीजन प्लस में कर दीजिए, ऑक्सीजन में है आपके दो, यानी कि सोलह गुणा में दो हो जाएगा। तो सोलह इंटू टू तो आप देखेंगे ये बारह तो ये थे और सोलह दूनी बत्तीस तो ये हो गए। अगर आप इनको जोड़ेंगे तो दो दो चार और एक चौवालीस ए एम यू जो है इसका आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है उसकी बात करें, यहाँ पे देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या पूछा गया आपसे। इसमें पूछा गया है कार्बन डाइऑक्साइड, अच्छा मोलर द्रव्यमान हमने निकाल दिया। मनुष्य में ध्वनि की श्रव्यता का परिसर यानी कि परास कितना होता है? तो सुनने की जो उनकी परिसर होती है, परास होता है, वो होता है आपका बीस हर्ट्ज से, बीस हर्ट्ज लिखते हैं एच जेड से से लेकर के बीस हज़ार हर्ट्ज तक, बीस हज़ार हर्ट्ज तक की ध्वनि हम सुन सकते हैं। इससे कम नहीं सुन सकते हैं, इससे ज़्यादा नहीं सुनेंगे तो इससे ज़्यादा सुनेंगे तो हम बहरापन महसूस करने लग जाएंगे। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है उसकी बात करें, यहाँ पे मनुष्य में रक्त किस प्रकार का उत्तक है? तो रक्त जो है ये संयोजी उत्तक है, तो हमारा आंसर हो जाएगा संयोजी उत्तक। इसको हम इंग्लिश में लिखते हैं कनेक्टिव टिश्यू। उसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है उसको देखते हैं। <clears throat> मधुमक्खी पालन से हमें क्या प्राप्त होता है? तो हमें जो है इससे जो है शहद प्राप्त होती है, जिसको हम हनी कहते हैं। शहद यानी कि हनी प्राप्त हो जाएगी। साथ ही साथ जो है आपको मोम प्राप्त होगा, जिसको हम वैक्स कहते हैं, तो ये भी प्राप्त होता है। मधुमक्खी पालन से ये चीज़ें हमें प्राप्त होती हैं। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है उसकी बात करते हैं, ऊर्ध्वपातन किसे कहते हैं? तो ऊर्ध्वपातन क्या होता है? हम कह सकते हैं जब कोई भी पदार्थ को ठोस अवस्था से ठोस अवस्था में गर्म करते हैं, कोई भी चीज़ है मतलब सॉलिड है, उसको जब हम गर्म करें लेकिन वो लिक्विड में कन्वर्ट ना हो और सीधे सीधे क्या हो जाए, वो गैस में बदल जाए, तो उसको जो है हम क्या बोलते हैं, ऊर्ध्वपातन कहते हैं। इसको दोबारा समझ लीजिए, ऊर्ध्वपातन किसे कहते हैं? जब हम किसी भी ठोस पदार्थ को गर्म करते हैं और वह द्रव्य में यानी कि लिक्विड में चेंज नहीं होता, कोई सॉलिड चीज़ है लेकिन वो पहले क्या होता है, जैसे बर्फ़ है, तो आप जो बर्फ़ को गर्म करते हैं, मैं एग्जांपल दे रहा हूँ, बर्फ़ का एग्जांपल केवल आपको समझाने के लिए दे रहा हूँ। जैसे बर्फ़ को गम गर्म करोगे तो वो पानी बनेगा, पानी बनने के बाद में वो वाष्प बनेगा यानी कि गैस बनेगी। लेकिन जब ऊर्ध्वपातन वो प्रक्रिया होती है जब केवल जो है सॉलिड जो कि आपका ठोस है वो सीधे जो है क्या हो जाए, गैस अवस्था में चेंज हो जाए, वो गैस बन जाए। क्या क्या नहीं बनेगा, ये जो है तरल नहीं बनेगा, तरल यानी कि पानी नहीं बनेगा, लिक्विड नहीं बनेगा। यहाँ पर जो है सॉलिड है यानी कि आपका जो हम कह सकते हैं ठोस, ठीक है, ठोस जो है ये सीधे जो है आपका क्या बन जाए, गैस, तो उस प्रक्रिया को ऊर्ध्वपातन कहते हैं, ठीक है। सब्लिमेशन जो है इसका नाम है इंग्लिश में, और ये तरल नहीं बनता है। तरल बनने से पहले क्या हो जाएगा, ये सीधे सीधे ठोस से सीधा गैस हो जाता है। तो ये आपको समझ में आ जाना चाहिए।
तंत्रिका कोशिका न्यूरॉन का नामांकित चित्र आप बना सकते हैं। और टेंथ क्लास में जैसे ही आप विजिट करेंगे, जैसे ही आप जाने वाले हैं टेंथ क्लास में, तो आपको देखने को मिलेगा कि ये बार बार जो है न्यूरॉन का चित्र आपसे एग्जाम में पूछा जा रहा है। तो इसको बढ़िया तरीके से तैयार करिए। और न्यूरॉन की संरचना मैं समझाऊंगा, मेरी बहुत सारी क्लासेस हमेशा आती रहती हैं, बहुत सारी क्लासेस आती हैं मेरी। आप लोगों के पास अगर समय हो तो फ्री ऑफ कॉस्ट यहाँ पे क्लासेस लगती हैं, आप उनको पढ़ सकते हैं। जो वीडियोस डाले जाते हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की सीरीज डाली जाती है, उनको पढ़िए, उसमें बहुत कुछ समझाया जाता है, तो उसको पढ़ते हुए आप जो है बहुत अच्छा परफॉर्मेंस कर सकते हैं। और हमारे चैनल से तो बच्चों ने बहुत ज़्यादा अच्छे मार्क्स भी गेन किए हैं। उसका रीज़न क्या है कि हम बहुत सारे क्वेश्चन जो है समझाते हुए डालते हैं। छठा जो क्वेश्चन है, जब कोई व्यक्ति नाव से कूदता है तो नाव पीछे की ओर धक्का, नाव को जो है पीछे की ओर धक्का लगता है, क्यों लगता है? तो इसका रीज़न बस सिंपल सा है, जब नाव जो है वो पानी में है, वो तैरती रहती है, यानी कि वो स्थिर नहीं है, तैरती रहती है। नाव जो है स्थिर नहीं है, ये क्या होती है, उस पानी में हलचल में रहती है, मूवमेंट में रहती है। और जो कोई आदमी जैसे ही उस पे से कूदेगा तो आदमी के कूदने के द्वारा, यानी कि आदमी जैसे ही कूदेगा तो अपने पैरों से जो है वो उछलने के लिए जो एक बल लगाता है नाव के ऊपर, जिसकी वजह से जो है नाव पीछे की ओर चली जाती है। तो हम कह सकते हैं नाव जो है पानी में तैर रही है, वह स्थिर नहीं है। यदि कोई आदमी वहां से कूदता है तो उसके द्वारा लगाए गए बल के कारण जो है नाव पीछे हो जाती है। अगला जो क्वेश्चन है, संक्रमक, संक्रमक जो है, संक्रामक रोगों के फैलने के कारण क्या-क्या हो सकते हैं? तो देखिए, संक्रामक रोग कैसे कैसे फैल सकते हैं, किसी ना किसी संक्रामक रोगी के कारण फैल सकते हैं, ठीक है। संक्रामक रोग जो है संक्रामक रोगी के कारण फैल सकते हैं, तो रोगी हो सकता है इसका जो है फैलाने वाला रोगी है इसका कारक, ठीक है। इसके अलावा जो है कुछ संक्रामक कीड़े मकोड़े भी होते हैं, तो कीड़े मकोड़े जो होंगे आपके जो भी होंगे, कीड़े मकोड़े बोल सकते हो या फ्लाइंग्स बोल सकते हो, तो मकोड़े जो है ये आपके संक्रामक होंगे, तो ये आपको जो है क्या करेंगे, इन्फेक्ट करेंगे। दूषित भोजन अगर आप लेते हैं, दूषित भोजन लेते हैं, ठीक है, दूषित भोजन हो या फिर पानी हो या फिर आपका मिट्टी हो, जो भी दूषित हो, जिसमें भी आपका इस तरह के संक्रमण फैले हुए हैं, उन सब चीज़ों से जैसे ही आप कांटेक्ट में आओगे संक्रामक रोग जो है फैल जाएंगे। अगला जो प्रश्न है, ऊर्जा संरक्षण का नियम आपको बताना है। तो ऊर्जा संरक्षण का नियम बहुत सिंपल सा है। कहने का मतलब ये है कि ऊर्जा जो है कभी नहीं बनाई जा सकती है, ना ही उसको नष्ट किया जा सकता है। बस एक ही उपचार है उसका कि उसको एक रूप से दूसरे रूप में ट्रांसफ़र किया जा सकता है, यानी कि परिवर्तित किया जा सकता है। तो हम दोबारा से बोलते हैं, ऊर्जा संरक्षण का नियम ये कहता है कि ना तो ऊर्जा कभी बनाई जा सकती है, यानी कि ना ही तो ऊर्जा कभी उत्पन्न की जा सकती है और ना ही नष्ट की जा सकती है। केवल एक फॉर्म से, यानी कि एक रूप से जो है अनदर रूप में, अनदर फॉर्म में, अनदर रूप में जो है इसको ट्रांसफ़र कर सकते हैं, one form to another form.
ठीक है, नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, अर्धसूत्री कोशिका विभाजन के महत्व को लिखना है। तो इसमें अर्धसूत्री जो कोशिका विभाजन है उसके द्वारा क्या क्या होता है, तो लैंगिक जनन करने वाले जीवों की गुणसूत्र गुणसूत्र की जो संख्या है वो क्या करता है, ये निश्चित कर देता है अर्धसूत्री विभाजन में। साथ ही साथ इस विभाजन में जो नियमों का पालन होता है उससे जो जातियां हैं वो वंशानु वंशानुगत जो है भी उसका आपका हेरिडिटी है वो परिवर्तित उत्पन्न होते हैं और इस विभाजन के द्वारा जो है जीवधारियों में एक पीढ़ी से दूसरे पीढ़ी में वांशिक भिन्नताएं जो है उत्पन्न बढ़ जाती हैं या आगे चली जाती हैं। ठीक है, ये सारी चीज़ें आप इसमें लिख सकते हैं। जंतु कोशिका का नामांकित चित्र बना सकते हैं, जंतु कोशिका का पूछ सकता है, पादप कोशिका का पूछ सकता है। और बिलपन किसे कहते हैं ये आपको बताना है, Solution. ठीक है, तो बिलपन नहीं है, ये विलियन है, यहाँ पे देखिए मिस्टेक है, विलियन होना चाहिए। विलयन जो है किसे कहते हैं, तो विलयन क्या होता है आप बता सकते हैं। दो या दो से अधिक पदार्थों के समांगी मिश्रण को जो है विलयन कहते हैं। दो या दो से अधिक पदार्थों के, दो या दो से अधिक पदार्थों के समांगी मिश्रण को को मिश्रण को जो है हम क्या कहते हैं, विलयन कहते हैं। इसके बाद जो है 20 ग्राम जल में मोलों की संख्या ज्ञात करनी है। बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है, समझिए। सबसे पहले जल की बात हो रही है तो उसका फॉर्मूला होता है एच टू ओ। हाँ, अब इसके हिसाब से पहले तो हम निकाल लेते हैं कि इसमें जो है कितने ग्राम बन जाएंगे। तो देखिए हाइड्रोजन दो है तो हाइड्रोजन का परमाणु भार जो है एक होता है और हाइड्रोजन दो है तो दो से गुणा कर देंगे, और प्लस में ऑक्सीजन है तो प्लस ऑक्सीजन का जो परमाणु होगा वो सोलह हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पर दो और सोलह कितने हो गए, ये हो गए आपके बीस, सोलह, अट्ठारह, अट्ठारह ग्राम जो है इसका हमने बाहर निकाल लिया। अब जल में मोलों की संख्या जब निकालेंगे, जल में मोल जब निकालते हैं तो हमारे को कितना दिया है, बीस ग्राम दिया है, हम लिखेंगे इसको बीस ग्राम बटे में कितना हमने निकाला अट्ठारह ग्राम, तो कर देते हैं इसको अट्ठारह ग्राम, ग्राम से ग्राम कट जाएगा तो बचा क्या अट्ठारह बीस बटे अट्ठारह, बीस बटे अट्ठारह। अब इसको काट दीजिए तो दो दैया बीस और दो नीम अट्ठारह, दस बटे नौ आ गया। इसको काटोगे पीटोगे छोड़ोगे तो ये आ जाएगा वन पॉइंट वन मोल। ठीक है, ये इसका आंसर हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, अम्लीय वर्षा क्या है। तो अम्लीय वर्षा जो है क्या होती है, या तो आपका एस ओ टू यानी कि सल्फर डाइऑक्साइड हो, या सल्फर ट्राइऑक्साइड हो, या फिर आपका नाइट्रोजन ऑक्साइड हो जिसको हम एन ओ टू बोलते हैं, ये सारे मिलकर के जब वर्षा के जल के साथ में पृथ्वी पर गिरते हैं तो उसे ही हम अम्लीय वर्षा कहते हैं, ठीक है। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखना है, ये चीज़ें लिखना जरूर। जब भी वर्षा के साथ S O two, S O three और एन ओ टू वर्षा के साथ मिल करके पृथ्वी की सतह पर गिरते हैं तो उसे ही हम अम्लीय वर्षा कहते हैं, ठीक है। तो बस ये सिंपल सा आप इसको आंसर को लिख दोगे। अगला जो है भौतिक परिवर्तन, रासायनिक परिवर्तन क्या होता है, इसमें आप अंतर बता सकते हैं। बहुत सारे अंतर है, बहुत सारे अनलिमिटेड अंतर है, आप तीन चार अंतर जो भी आप बताना चाहे बता सकते हैं। आयन क्या होते हैं उदाहरण सहित बता देना है। नेक्स्ट जो है नाइट्रोजन चक्र, ये हमेशा आपसे दसवीं क्लास में पूछे जाएगा, तो दसवीं क्लास के लिए भी तैयार करिए इसको बेहतरीन तरीके से। आर्किमिडीज के सिद्धांत के दो अनुप्रयोग जो है बता देना है। आर्किमिडीज का सिद्धांत जो है उसको किस लिए हम जो है यूज़ करते हैं, कहाँ पर जो है हम इसको यूज़ करते हैं। आर्किमिडीज का सिद्धांत आप जानते हो। उसके बाद जो है नेक्स्ट जो है कोशिका सिद्धांत क्या है। और आर्किमिडीज जो है ना, ये एक विद्वान ऐसे थे जिन्होंने क्या करा था, इसकी कहानी छोटी सी है, अगर आप स्टोरी सुनना चाहें तो। आ, क्या हुआ कि एक राजा था जिसके पास ये काम करते थे, उस राजा ने जो है बोला कि इसको 20 किलो जो है 20 किलो सोना दे दो। तो इन्होंने सोना दिया 20 किलो का, और सोना देने के बाद में जो है 20 किलो मान लीजिए 20 किलो सोना दिया और बोला कि इसका 20 किलो का ही मुकुट बना दो। क्या बना दो? मुकुट बना दो, जिसको हम ताज बोलते हैं। तो इसको मुकुट बनाने के लिए उस सुनार को दे दिया गया। अब सुनार जो है 20 किलो का मुकुट तो ले आया। अब जो है राजा ने आर्किमिडीज को कहा कि क्या 20 किलो हमने जो दिया था सोना, क्या उतने ही सोने से ये 20 किलो का मुकुट बनाया है, या फिर इसने इस सोने में कुछ मिलावट करके कुछ सोना चुरा लिया है। तो आर्किमिडीज ने एक बर्तन लिया और उस बर्तन को पानी से भरा, ठीक है, और जो है 20 किलो का सोना अपने राजा के पास से लेके आया और अपने खजाने में से वही सोना जो उसको दिया गया था उसी तरह का सोना जो है उसने पानी में डाला और पानी का लेवल जो है एक स्तर पर पहुंचा इतने, और उसी बर्तन सेम वही बर्तन और उतना ही पानी दूसरे बर्तन में लिया और देखा कि मुकुट में जो है जब उसने मुकुट को डुबाया, क्योंकि 20 किलो का सोना का मुकुट है, 20 किलो सोना बात एक ही है, तो उसका पानी का लेवल जो है थोड़ा सा कम आ गया। अब इसमें देखने को मिला कि पानी का लेवल एक में जो है मुकुट में कम दिखा रहा है, जिसका आपका किंग का जो वो था मुकुट उसमें कम दिखा रहा है, और जबकि सोने में वो सही दिखा रहा है। तो इसमें क्या था कि इसमें मिलावट की गई थी, ये साथ आसानी से पता चल गया, क्योंकि डेंसिटी जो है, आर्किमिडीज का सिद्धांत क्या कहता है, डेंसिटी जो है किसी भी चीज़ का घनत्व जो है वो बराबर स्थान घेरता है अगर पदार्थ वही है तो, ठीक है, और उसी मात्रा में वो होना चाहिए। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, आगे बढ़ते हैं। कोशिका का सिद्धांत आपको बताना है, कोशिका सिद्धांत क्या होती है आप आसानी से बता सकते हैं। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है उसकी बात करते हैं, संक्रामक और असंक्रामक रोगों में अंतर। मैंने इससे पहले जो साइंस का पेपर दिया था बच्चों को, उसमें सारे क्वेश्चंस मैंने ये करवाए हुए हैं, और ये बच्चे जिन्होंने ये पेपर पढ़ा होगा मेरा साइंस का जो मैंने दिया था, उन बच्चों का पेपर बहुत ही बिंदास हुआ होगा और हंड्रेड आउट ऑफ हंड्रेड लाने में उनको कोई भी हिचकिचाहट नहीं महसूस हुई होगी। पूरा का पूरा पेपर उन्होंने फोड़ दिया होगा। एमसीक्यू जैसे बताए थे वही आए, जितने बड़े क्वेश्चंस बताए थे वही आए, एक दो चार क्वेश्चंस जो हैं अलग हैं, बाकी बहुत सारे एटी परसेंट से नाइन्टी परसेंट क्वेश्चन जो हैं यहाँ पर पूरे के पूरे सेम टू सेम हैं। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। रदरफोर्ड का बताया था मैंने मॉडल, वो भी यहाँ पे पूछा गया है। अस्थिर और उपस्थिति में अंतर बताना, अस्थि और उपस्थिति में आपको अंतर बता देना है। साथ ही साथ जो है किसी पेड़ की शाखा को तीव्रता से हिलाने पर कुछ पत्तियाँ झड़ जाती है, क्यों? इसका रीज़न क्या है कि पत्तियाँ जो है विरामावस्था में हैं और वो विरामावस्था में ही रहना चाहती हैं, लेकिन किसी के द्वारा जब वो पत्तियों का डाल को हिलाया जाता है या पेड़ को हिलाया जाता है तो अपनी विराम अवस्था से जो है उसको गति में जाने में दिक्कत होती है, समस्या होती है। यहाँ पर आपका जो है नियम लग जाता है, जड़त्व का नियम, और उसकी वजह से जो है पत्तियाँ अपनी डाल से टूट करके नीचे गिर जाती हैं। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, एक वस्तु जो है 16 मीटर की दूरी आठ सेकंड में तय करती है। यहाँ पे दे रखा है आपको डिस्टेंस और यहाँ दे रखा है टाइम, तथा पुनः जो है 16 मीटर की दूरी को आठ चार सेकंड में तय करती है। वस्तु की औसत चाल निकालनी है, दोनों दूरियों को कंपेयर करिए और औसत चाल निकल जाएगा, एवरेज जो है आपको स्पीड निकल जाएगी। निबंधात्मक प्रश्न है, प्रयोग द्वारा समझाइए कि कि ध्वनि संचरण के लिए माध्यम की आवश्यकता होती है। बिल्कुल ध्वनि संचरण के लिए माध्यम की आवश्यकता होती है, किसी भी माध्यम में ही ध्वनि जाएगी, अगर निर्वात होगा तो ध्वनि नहीं जाएगी। सोनार की कार्यविधि आपको बतानी है। सोनार की कार्यविधि मैंने एक पेपर में बताया था, जिसमें एक नाव बनाई थी और नाव में जो उपकरण लगे हुए थे उनको समझाया था, और फिर सोनार कै, सोनार कैसे उसमें ट्रेवल करता है, और फिर जैसे ही उसको कोई सिग्नल मिलता है तो उसको कैसे वापस सोनार जो है दूसरे ट्रांसमीटर के पास भेज देता है। तो इस तरह से ये मैंने प्रक्रिया समझाई थी चित्र के माध्यम से। मानव कर्ण किस प्रकार कार्य करता है, तो यहाँ पे आपको बता देना है। अनुप्रस्थ और अनुदैर्ध्य तरंग में क्या अंतर है ये आपको बताना है। अनुप्रस्थ और अनुदैर्ध्य तरंगों के बारे में, जो कि लॉन्गिट्यूडनल और ट्रांसवर्सल वेव्स कहलाती हैं, इनको बहुत विस्तार से आप पढ़ेंगे अगर आप साइंस लेते हैं और जाते हैं आप इलेवेंथ क्लास में और ट्वेल्थ क्लास में, तो आपको ये जो है ये दो वेव्स तो आपको कंफ्यूज कर देंगे, तो इसलिए अभी से बेसिक समझ लेना इसके बेहतरीन तरीके से, जो बच्चे साइंस लेना चाहते हैं उनके लिए कह रहा हूँ मैं ये। बाकी मैमल्स को बताना है, बर्ड्स क्या होते हैं, इनके कैरेक्टरिस्टिक्स यानी कि विशेषताएं बता देनी है, और उसके अलावा जो है मोरेना की क्या विशेषताएं होती हैं ये बता सकते हैं, और प्रोटिस्टा की विशेषताएं क्या होती हैं ये भी बता सकते हैं। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, न्यूटन की गति के तीसरे नियम को दो उदाहरण से समझाना है। न्यूटन के तीसरे नियम से जो है रॉकेट प्रपल्शन काम करता है, आपको अच्छी तरह से पता है, फिर आपको एग्जाम्पल देकर के इसको समझा देना है। जड़त्व के उदाहरण द्वारा समझा देना है, जड़त्व क्या होता है। घर्षण को कम करने के तीन उपाय लिख सकते हैं, जिसमें लिक्विडिफिकेशन होता है आपका, और जो है आपका उसमें एयर गैप बनाया जाए, साथ ही साथ जो है उसमें हम ग्रीस ऑयलिंग लगाएं। बहुत सारे रीजंस हैं, आप जो भी अपना लिखना चाहें वो लिख सकते हैं। खाद और उर्वरक में अंतर बता देना है, दोनों में ही अंतर होते हैं, ध्यान रखना, काम तो दोनों एक ही करते हैं लेकिन इनमें काफ़ी अंतर होता है। और संकरण क्या है और कितने प्रकार का होता है समझा देना है इसको। इसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है इसमें पूछा गया ह्यूमस क्या है और जलवायु प्रदूषण का कारण क्या है, फसल सुधार के उद्देश्य क्या है। बहुत सारे क्वेश्चंस जो हैं बेहतरीन आए हुए हैं और मैक्सिमम क्वेश्चंस आपको करा दिए गए हैं। पहले अगर आपने पेपर देखा होगा, साइंस के तीसरा पेपर है ये, इससे पहले दो पेपर अपलोड किए गए थे आप लोगों के लिए। जिन बच्चों ने उसको देख लिया होगा उनका तो बहुत बढ़िया कल्याण हो गया होगा। एस के भी मैंने चार पेपर अभी तक डाल दिए हैं, अगर उन चार पेपरों को आपने देखा है तो आपका भी कल्याण फिर से हो जाना है, क्योंकि क्वेश्चंस तो यही घुमा फिरा के आएंगे, मैक्सिमम क्वेश्चंस बनते नहीं है। किताब से जो क्वेश्चंस बनेंगे वो तीन चार पेपरों में आ जाते हैं और उसके बाद जो है क्वेश्चंस ज़्यादा नए देखने को आपको मिलते नहीं है। तो इसलिए तैयार रहिए और सारे क्वेश्चंस को पढ़ते रहिए, बेहतरीन तरीके से तैयारी करिए। और अपना अगर पीडीएफ भेजना चाहते हैं तो पीडीएफ भेजने से पहले ध्यान रखें कि आपका पेपर जो है साफ होना चाहिए और भेजने के लिए eight four six nine zero double two five six eight जैसा नंबर जो ये हमने बताया, ये व्हाट्सएप नंबर है, इस पर आप जो है अपना पीडीएफ भेज सकते हैं आंसर के लिए। जिस तरह से इस बच्चे ने भेजा है, इसको आंसर चाहिए था तो हमने यहाँ पे आंसर उपलब्ध करा दिया है। उसके अलावा आपको कोई वीडियो नहीं मिलती तो अभी आपके सामने जो प्लेलिस्ट आई हुई है स्क्रीन पे दिखाई दे रही है, इसी वीडियो के टच कर दें और यहाँ पर जो है आप प्लेलिस्ट से विजिट कर सकते हैं सारे वीडियोज़ को। Thank you very much, have a good day.